हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है एक और एक्साइटिंग नए वीडियो में। आज मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आप आपके विंडोज़ पीसी या फिर लैपटॉप में जो हार्ड डिस्क या फिर SSD है इसको Partition कर सकते हो। तो चाहे आपके लैपटॉप में SSD हो या फिर हार्ड डिस्क हो, आप इसको इजीली Partition कर सकते हो। और इसी के साथ साथ मैं आपको ये भी दिखाऊंगा कैसे आप दोनों Partition को एक साथ मर्ज भी कर सकते हो। तो बिना किसी तरीके चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। और वीडियो शुरू होने से पहले अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को SUBSCRIBE करने के साथ साथ पास वाला जो बेल आइकन है उसको भी आप दबा दीजिए। तो चलिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो अभी हम आ चुके हैं मेरे लैपटॉप में और यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ पहले से जो Partition है वो कैसा है। तो यहाँ पर मेरे पास 500 जीबी का एक SSD है जिसको मैं दोनों Partition कर चुका हूँ। एक में यहाँ पर 200 जीबी है और बाकी सी ड्राइव पे है। तो अभी मैं जो 200 जीबी का Partition है यहाँ से मैं 50 जीबी का एक और Partition करने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको जो विंडोज़ आइकॉन है इसके ऊपर राइट क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होगा डिस्क मैनेजमेंट को। यहाँ पर मैं Windows 11 यूज़ कर रहा हूँ। अगर आप Windows 10 यूज़ कर रहे हो तो आपको भी सेम यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो अभी जो डिस्क मैनेजमेंट है ओपन हो चुका है और यहाँ पर जो भी Partition आपके लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप पे है आप यहाँ पर देख सकते हो। तो अभी देखिए यहाँ पर दो Partition है, एक है यहाँ पर सी ड्राइव, इसी के साथ साथ यहाँ पर डी ड्राइव भी है जिसमें 200 जीबी का यहाँ पर Partition किया गया है। तो अभी यहाँ पर जो 200 जीबी का जो Partition है यहाँ से मैं फिर से 50 जीबी का एक और Partition करने वाला हूँ। तो जिस ड्राइव से आप Partition करना चाहते हो उसको आपको सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पर राइट क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा श्रिंक वॉल्यूम, तो इसको आपको सिलेक्ट करना है। थोड़ी देर आपको वेट करना होगा। इसके बाद एक और पॉपअप यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो अभी आपको कितने जीबी का आपको Partition चाहिए इसमें आपको एंटर करना होगा। और ध्यान दीजिए जो भी नंबर आप यहाँ पर पुट करने वाले हो वो एमबी में होना चाहिए। तो अभी मैं 50 जीबी का यहाँ पर Partition करने वाला हूँ, तो इसके लिए एमबी कैलकुलेट करना होगा। तो यहाँ पर मैं कैलकुलेटर ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं टाइप कर देता हूँ 50 इंटू वन ज़ीरो टू फोर। तो यहाँ पर आ चुका है 51,200। तो एग्जैक्ट नंबर को यहाँ पर हमको पुट करना होगा। इसके बाद नीचे आपको श्रिंक बटन देखने को मिलेगा, इसमें आपको क्लिक करना होगा। तो अभी देखिए यहाँ पर 50 जीबी का अलग से यहाँ पर Partition हो चुका है, लेकिन अभी भी जो ड्राइव है वो यहाँ पर शो नहीं होगा। हमको कुछ और स्टेप्स यहाँ पर फॉलो करना होगा तभी ये दिखाई देगा। तो अभी मैं फिर से डिस्क मैनेजमेंट पे यहाँ पर आ जाता हूँ। इसके बाद जो Partition नया बन चुका है उसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना होगा। इसके बाद सेलेक्ट करना होगा न्यू सिंपल वॉल्यूम पे। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। इसके बाद फिर से आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो अभी आप यहाँ से जो ड्राइव लेटर है इसको सिलेक्ट कर सकते हो। तो आप यहाँ से कोई भी लेटर को सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं एस लेटर को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद फिर से आपको नेक्स्ट दबाना है। इसके बाद फिर से आपको नेक्स्ट दबाना होगा, कोई भी चीज़ को आप चेंज मत कीजिए। इसके बाद लास्ट में फिनिश पे क्लिक कर दीजिए।
तो देखिए यहाँ पर जो 50 जीबी का अलग से जो Partition है वो बन चुका है और दिस पीसी में भी आपको यहाँ पर शो होता हुआ दिखेगा। तो देखिए यहाँ पर जो नया वॉल्यूम है जो कि एस ड्राइव से यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आप दोनों Partition को एक साथ मर्ज कर सकते हो। तो अभी जो नया Partition बन चुका है एस Partition, इसको मैं फिर से डी जो ड्राइव है इसमें मैं फिर से मर्ज करने वाला हूँ।
लेकिन एक चीज़ आपको ध्यान देना होगा कि कोई भी एक Partition आपको डिलीट करना होगा या फिर आप मान लो किसको फॉर्मेट करना होगा। तो अगर आप जो भी ड्राइव को मर्ज करना चाहते हो पहले आप देख लीजिए उसमें कोई भी डेटा है या नहीं। अगर डेटा है तो पहले आप बैकअप ले लीजिए, उसके बाद आप जो प्रोसेस है इसको फॉलो कीजिए।
तो अभी हम आ जाते हैं फिर से डिस्क मैनेजमेंट पे।
तो जिस ड्राइव को आप मर्ज करना चाहते हो, जैसे मैं अभी जो एस ड्राइव है इसको मैं डी ड्राइव में मर्ज करना चाहता हूँ, तो जो एस ड्राइव है इसको मुझे पहले डिलीट करना होगा।
तो इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना होगा, इसके बाद डिलीट वॉल्यूम पे आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद येस पे क्लिक कीजिए तो आपका जो ड्राइव है यहाँ पर डिलीट हो जाएगा।
अभी जिस ड्राइव में आपको इसको मर्ज करना है उस ड्राइव को आपको सिलेक्ट करना होगा। जैसे मैं अभी डी ड्राइव में इसको मर्ज करने वाला हूँ तो डी ड्राइव को मैं सिलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद राइट क्लिक करूँगा
और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एक्सटेंड वॉल्यूम नाम से, तो इसमें आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो अभी देखिए जो डिस्क ज़ीरो है यहाँ पर ऑटोमेटिकली शो हो रहा है क्योंकि अभी एक ही Partition है। अगर मल्टीपल Partition है तो आपको वहाँ से सिलेक्ट करना होगा। तो ये ऑलरेडी सिलेक्टेड है, तो अभी मैं नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद लास्ट में फिनिश पे क्लिक कर देता हूँ। तो देखिए जो 50 जीबी का Partition था फिर से जो डी ड्राइव है इसमें मर्ज हो चुका है और टोटल 200 जीबी का फिर से यहाँ पर Partition दिखाई दे रहा है।
तो जो जो स्टेप्स मैंने दिखाया बिल्कुल ऐसे आप फॉलो करके कोई भी डिवाइस में ऐसे आप ड्राइव में Partition कर सकते हो बड़े ही आसानी से। तो बस आज के लिए सिर्फ इतना ही। आई होप आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन हो या फिर कोई भी सजेशन हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप मुझे बता सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को SUBSCRIBE करने के साथ साथ पास वाला जो बेल आइकन है उसको भी आप दबा दीजिए। फिर मिलता हूँ मैं एक और एक्साइटिंग नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you and good bye.